नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने Office Guru चैनल में। दोस्तों आज हम excel में सीखने वाले हैं ln function क्या है। इसे नेचुरल लॉगरिथम भी कहते हैं दोस्तों। ln केवल सकारात्मक संख्याओं की आवश्यकता है दोस्तों। आपूर्ति की गई संख्या शून्य या नकारात्मक नहीं हो सकती। यह जानने के लिए ln पहले कैसे काम करता है, आपको लॉगरिथम की मूल बातें सीखने और लॉगबुक का रेफर करने की आवश्यकता है दोस्तों। मतलब सप्लाइड वैल्यू हमेशा सकारात्मक संख्या होनी चाहिए, किसी भी ऑपरेटर या सिंबल नहीं होना चाहिए। यह एक नॉन न्यूमेरिक वैल्यू है या नॉन न्यूमेरिक वैल्यू नहीं लेता ये दोस्तों। और एक छोटी सी बात दोस्तों, अगर अभी तक आपने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों। हम आज excel में सीखने वाले ये ln function कैसे और कहाँ पे यूज़ करना है दोस्तों। ये जो फंक्शन है नेचुरल लॉगरिथम, अगर हम इसे इसके पैरामीटर्स देखेंगे दोस्तों तो देखिए दोस्तों एक ही पैरामीटर है, वो है नंबर। ठीक है दोस्तों, मतलब आपको एक ही पैरामीटर इसमें यूज करना है। और एक छोटी सी बात दोस्तों, ई एक्स पी फंक्शन में आपको ई एक्स पी फंक्शन मालूम है दोस्तों? अगर नहीं मालूम है तो दोस्तों कोई बात मैं आपको बताऊंगा, इसके ऊपर भी मैं एक छोटा सा video बनाने वाला हूँ। Thank you. देखिए दोस्तों, ई एक्स पी फंक्शन में हमें वैल्यू मिलती है अगर बेस नंबर एक घातीय संख्या है और लघुगणक में उठाई जाती है तो हमें डिजायर नंबर प्राप्त करने के लिए घातांक संख्या जानने की आवश्यकता है। देखिए दोस्तों, excel में ln function गणितीय त्रिकोणमिति फंक्शन की तहत आता है, जिसको, जिसका उपयोग किसी संख्या के नेचुरल लघुगणक की गणना के लिए किया जाता है। दोस्तों ये फंक्शन है कहाँ पे, देखिए हम जाएंगे excel में, मैं यहाँ पे लेता हूँ आर्ग्यूमेंट। ठीक है दोस्तों, आर्ग्यूमेंट में क्या आएगा यहाँ पे, सिर्फ वैल्यू, मतलब ln function के अंदर सिर्फ आपको एक वैल्यू असाइन करनी है। दोस्तों ये जो फंक्शन है आपको मिलेगा फॉर्मूला टैब, टैब में, और यहाँ पे देखिए दोस्तों फंक्शन लाइब्रेरी, यहाँ पे बहुत सारे फंक्शंस है दोस्तों। ये फंक्शन की कैटेगरीज है। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, financial, logical, text, date and time, lookup and reference, math and trigonometry. दोस्तों यही कैटेगरी है जिसका नाम है मैथ एंड ट्रिग्नोमेट्री। इसे आप गणितीय त्रिकोणमिति भी कह सकते हैं कैटेगरी को। इसे ओपन कीजिए, इसके अंदर आपको मिलेगा दोस्तों ln function. देखिए ये वाला, return the natural logarithm for the number.
रिटर्न नेचुरल लॉगरिथम आपको ये देगा। ठीक है दोस्तों, आपको मालूम होगा ये फंक्शन कहाँ पे है। चलिए दोस्तों, एक संख्या के कितने हम एक और संख्या प्राप्त करने के लिए गुना करते हैं। जैसे कि दोस्तों देखिए मेरे पास एक नंबर है 125, 125 प्राप्त करने के लिए हमें कितने 5 के ऊपर जो रहता है ना दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए जैसे जैसे लिखा है 4, मतलब 5 का कितना, कितनी बार मल्टीपल करने से हमें 125 नंबर मिलेगा। तो इसका आंसर देखो दोस्तों हमने लॉग फंक्शन से निकाला है दोस्तों। तो 3 बार आपको मल्टीपल करना पड़ेगा 5 को, तब जाके आपको 125 नंबर मिलेगा। दोस्तों ये लॉग फंक्शन हमने हमारे पिछले वाले video में देखा था दोस्तों, हमने 125 कॉमा और ये बेस वैल्यू यहाँ पे है, ब्रैकेट क्लोज कीजिए। ये लॉग फंक्शन ने आपको दिखाया है दोस्तों कि आप 5 का 3 बार गुना कर सकते हैं। देखिए दोस्तों मैं करता हूँ 5 इंटू फाइव इंटू फाइव, आंसर देखिए दोस्तों 125। ठीक है दोस्तों, चलिए मतलब 5 के ऊपर का जो घातांक रहता है दोस्तों, देखिए इज इक्वल टू यहाँ पे 5 को 5 बार किया है। चलिए हम यहाँ पे करके चेक करेंगे, ये है दोस्तों 4 बार है। तो दोस्तों आपको समझ में आया ये वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं लॉग फंक्शन के थ्रू। ठीक है दोस्तों, चलिए तो लॉगरिथम इज कितना है दोस्तों 3। अभी दोस्तों आपको ये थोड़ा समझाता हूँ। देखिए दोस्तों 5 घातांक 4, यहाँ पे दोस्तों ये जो 4 है इसको बोलते हैं एक्सपोनेंट वैल्यू और 5 को कहते हैं दोस्तों बेस वैल्यू। ठीक है, चलिए अब आएंगे यहाँ पे दोस्तों, अगर आपने ln function को कोई भी नकारात्मक वैल्यू प्रदान की तो आउटपुट हैश नम एरर देगा, तो आप नेगेटिव वैल्यू नहीं दे सकते। मतलब जो अपना ln function है दोस्तों ln, ये आपको नेचुरल लॉगरिथम ऑफ नंबर देगा। अब जैसे इस माइनस वैल्यू को या नेगेटिव वैल्यू को सिलेक्ट करते हैं दोस्तों तो आपको आगे आएगा एक एरर। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे जाते हैं। दोस्तों कोई भी वैल्यू जो इज इक्वल टू 0 और लेस देन 0 है तो ln function वहां पे आपको हैश नम एरर देगा। जैसे कि देखिए दोस्तों, अगर आपने 0 ये नंबर अगर ln function को दे दिया तो ये आपको एरर डिस्प्ले करेगा दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, चलिए आगे का एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे लिखा है नंबर और ln वैल्यू। देखिए दोस्तों, अगर आपने हम किसी भी ऑपरेटर या सिंबल आदि की पूर्ति नहीं कर सकते, सकारात्मक संख्या के अलावा हम किसी भी operator greater than less than और अगर कोई सिंबल रहा, इसे हम ln function के लिए नहीं दे सकते दोस्तों। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके लिए एरर है, हैश वैल्यू ये एरर आपके लिए डिस्प्ले करेगा दोस्तों। ln function को हमें जो मूल्य देने की आवश्यकता है वह शून्य से अधिक हो तो वह हमें नेचुरल लॉगरिथम नंबर देगा दोस्तों। आवश्यकता है हमें शून्य से अधिक ग्रेटर देन ज़ीरो देने की ज़रूरत है दोस्तों। मतलब आपको ग्रेटर देन ज़ीरो देंगे तभी आपको नेचुरल लॉगरिथम नंबर मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये ऑपरेटर यूज़ करके भी दोस्तों कोई फ़ायदा नहीं। देखिए ln हमने ln में अगर ये ऑपरेटर डाल दिया तो आपको ये वैल्यू मिलेगी। जहाँ कहीं पे भी आप ln function use करें दोस्तों तो इसकी सावधानी रखिए दोस्तों। आपको समझ में आई ये एरर क्यों आई है, क्योंकि इस डेटा में ये इस नंबर की सीरीज में ऑपरेटर से या सिंबल से। ठीक है दोस्तों, चलिए यहाँ पे यूज़ करेंगे ln। देखिए दोस्तों ln ने वैल्यू दे दी आपको, मतलब यह नेचुरल लॉगरिथम नंबर एकदम विरुद्ध काम करता है दोस्तों, एक्सपोनेंशियल फंक्शन के विरुद्ध काम करता है दोस्तों। मतलब कैसे, देखिए यहाँ पे मैंने यूज किया है EXP function. चलिए इस नंबर को मैं यहाँ पे लेता हूँ। <clears throat> सो, देखिए दोस्तों हम यहाँ पे EXP function use करेंगे। ठीक है, देखिए EXP ये फंक्शन यूज किया, इसे देंगे ये नंबर और एंटर प्रेस करेंगे तो इसने आपको ये आंसर दिया है दोस्तों two point, uh, seventy one, zero का दिया आंसर वन। तो हम अगर यहाँ पे ln function use करके चेक करेंगे कि जो EXP का नंबर है, हमने एक्सपोनेंशियल का नंबर यहाँ पे लिया, तो दोस्तों देखो आंसर हमें क्या मिला है। मतलब यह नेचुरल लॉगरिथम नंबर एकदम विरुद्ध काम करता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन से। मतलब ये जो फंक्शन एक्सपोनेंशियल दोस्तों, इससे एकदम उलट काम करेगा ये फंक्शन। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों हम देखेंगे ये, ये चार कैसे है दोस्तों, आपको मालूम है। यहाँ पे हमने लॉग फंक्शन यूज किया था, हमें फाइंड आउट करना था कि अगर देखिए दोस्तों अगर ऐसा रहा, मान लीजिए यहाँ पे मैंने इसे हम क्वेश्चन मार्क करते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। देखिए दोस्तों कितनी बार इसका गुणक किया हुआ तब जाके 625 ये आंसर आया, इसलिए यहाँ पे हमने यूज़ किया दोस्तों लॉग फंक्शन। देखिए दोस्तों लॉग फंक्शन कितना यूजफुल है। तो हमारी बेस वैल्यू क्या है दोस्तों 5, ये है हमारा नंबर, बेस वैल्यू है 5, तब जाके दोस्तों ये आंसर आया है क्या 4। आप 5 का 4 टाइम मल्टीपल करेंगे तब आपको ये आंसर मिलेगा 625। ठीक है दोस्तों, इस पे आपको मालूम हो 4 मतलब क्या है और 5 क्या है। 5 जो है वो आपकी बेस वैल्यू है और 4 जो है वो एक्सपोनेंट वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, चलिए आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा video पसंद आया होगा, आपको थोड़ा बहुत मालूम होगा दोस्तों ln function, log function और एक्सपोनेंशियल फंक्शन ये आपस में कितने, अ, एक साथ परस्पर संबंधित है दोस्तों। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और आशा करता हूँ आपको ये मेरा video पसंद आया होगा दोस्तों। लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।